नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Utkarsh nursing classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। आज एक छोटा सा और बहुत ही क्विक रिवीजन टॉपिक हम करने वाले हैं यहाँ पे डील। और दोस्तों टॉपिक का नाम है Downe's Score. आपने नाम तो सुना होगा और नाम सुना है तो आज इसका काम भी सुन लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Downe's Score हम इसको लिखते हैं और क्या काम है, क्या स्कोर यूज होता है, कहाँ पे ये काम में लिया जाता है, जरा सा क्विकली सुन लीजिएगा। Downe's Score जो है ये एक स्कोरिंग सिस्टम है जो कि बेसिकली यूज किया जाता है to assess the risk of RDS in a preterm और प्रीमेच्योर बेबी। ये क्या है? It is a scoring system, a scoring system, scoring system कहाँ यूज आएगा? System use to use to assess the risk of RDS, assess the risk of RDS, risk of RDS, that is respiratory distress syndrome, respiratory distress syndrome in preterm या premature baby, preterm या premature baby, preterm या premature baby में रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम आरडीएस की रिस्क को असेस करने का जो स्कोरिंग सिस्टम है उसको हम Downe's Score के नाम से जानते हैं। Downe's Score जो होता है दोस्तों, इसके अंदर जो नंबरिंग की जाती है, Downe's Score में जो नंबरिंग की जाती है वो जीरो से दस रहती है, same as Silverman scale, numbering है जीरो से दस। और ये जो स्कोरिंग सिस्टम है इसमें भी मिनिमम नंबर जो होता है वो जीरो रहता है, इसमें जो मिनिमम नंबर होता है वो जीरो रहता है, और इसमें जो मैक्सिमम नंबर होता है, मैक्सिमम नंबर होता है वो दस रहता है। मिनिमम नंबर जो है उसमें लेस रिस्क होती है, मिनिमम नंबर में रिस्क जो है वो कैसी होती है, लेस। मैक्सिमम नंबर में रिस्क जो होती है, रिस्क वो मोर होती है, ज्यादा होती है। मिनिमम में लेस रिस्क है, मैक्सिमम में मोर रिस्क है। इस स्कोरिंग सिस्टम में भी पांच कंपोनेंट होते हैं। इस स्कोरिंग सिस्टम में भी अगर आपको पूछे कंपोनेंट कितने होते हैं, तो इस स्कोरिंग सिस्टम में भी पांच कंपोनेंट होते हैं। कितने कंपोनेंट होते हैं? कंपोनेंट कितने होते हैं? तो पांच, फाइव, जिसमें तीन कंपोनेंट तो सेम होते हैं, दो, दो कंपोनेंट सेम होते हैं, तीन कंपोनेंट अलग होते हैं। तीन कंपोनेंट, दो सेम कौन से? सिल्वरमैन एंडरसन वाले, और तीन अलग। कौन कौन से ये कंपोनेंट है? पांच कंपोनेंट। तो इसके अंदर देख लीजिएगा, पहला कंपोनेंट होता है हमेशा कि रेस्पिरेशन की रेट कितनी है, रेस्पिरेशन की रेट इसके अंदर देखी जाती है, साइनोसिस इसके अंदर देखी जाती है, साइनोसिस। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात इसके अंदर देखी जाती है एयर एंट्री, ये तीनों उसके अंदर नहीं थे सिल्वरमान एंडरसन में। ये तीन कंपोनेंट Downe's Score में होते हैं। दो कंपोनेंट सेम है, एक तो chest retraction, retraction and intercostal retraction, intercostal retraction ये सेम है। चेस्ट रिट्रैक्शन और इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन सेम है। और एक सेम होता है nasal flaring, nasal sorry grunting, grunting same होता है, एक सेम होता है ग्रंटिंग। तो ये कंपोनेंट दो तो सेम है, तीन अलग है, रेस्पिरेटरी रेट, साइनोसिस और एयर एंट्री। छोटा सा स्कोरिंग चार्ट है और इससे हम इसको समझने की कोशिश करते हैं, आपको एकदम से क्विकली ये चार्ट समझ में आ जाएगा। हमने बताया इसमें पांच कंपोनेंट है, एक रेस्पिरेटरी रेट है, दूसरा साइनोसिस है और तीसरा एयर एंट्री है। ये तीन तो अलग है और दो सेम है। दो सेम कौन से? चेस्ट रिट्रैक्शन, इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन और ग्रंटिंग, ये दो सेम होते हैं। अब इसके अंदर आप देखेंगे कि मिनिमम नंबर इसमें भी जीरो है और मैक्सिमम नंबर इसमें भी दो है। अगर रेस्पिरेटरी रेट दोस्तों सिक्सटी से कम है तब तो आप नंबर दे देंगे जीरो। अगर रेस्पिरेटरी रेट सिक्सटी टू एटी है तब एक नंबर दे देना, और एटी से ज्यादा है तो दो नंबर दे देना। भाई साठ से कम है तो जीरो, साठ और अस्सी के बीच में तो एक, और अस्सी से ज्यादा है तो दो नंबर। अगर साइनोसिस की बात करें तो है ही नहीं तो जीरो नंबर। और अगर रूम एयर पे है मरीज, रूम एयर पे है और उसको साइनोसिस हो रही है और जैसे ही आप ऑक्सीजन लगाओ साइनोसिस गायब हो जाती है तो एक नंबर, और ऑक्सीजन लगाने के बावजूद भी साइनोसिस हो रही है तो दो नंबर, वो सबसे खराब कंडीशन है। और साइनोसिस है ही नहीं तो अच्छी कंडीशन है। अगला, अगर उसमें रिट्रैक्शन हो ही नहीं रहा है तो जीरो नंबर, थोड़ा रिट्रैक्शन हो रहा है माइल्ड तो एक नंबर, और अगर रिट्रैक्शन बहुत ज्यादा हो रहा है, सीवियर हो रहा है, मार्क्ड हो रहा है तो दो नंबर। इसके बाद में ग्रंटिंग हो ही नहीं रही है तो जीरो। अगर ग्रंटिंग ऑडिबल है स्टेथोस्कोप के साथ में तो स्टेथोस्कोप के साथ में तो कैसा है, एक नंबर। और बिना स्टेथोस्कोप के ऐसे ही नेक्ड ईयर से विदाउट स्टेथोस्कोप ही ग्रंटिंग करता हुआ सुनाई दे रहा है बच्चा, ये सबसे खतरनाक कंडीशन है, दो नंबर देते हैं इसके लिए। और दोस्तों एयर एंट्री एकदम क्लियर है बाइलेटरल, कोई समस्या नहीं है, जीरो। अगर एयर एंट्री थोड़ी डिक्रीज हो गई है लंग्स में, एक नंबर। और एयर एंट्री बहुत ज्यादा डिक्रीज हो गई है, सुनाई नहीं दे रही है, फेफड़े में हवा आ ही नहीं रही है, तो दो नंबर, जो सबसे खराब कंडीशन है। तो एयर एंट्री इक्वल है तो जीरो, थोड़ी कम हुई है तो एक, बहुत ज्यादा कम हुई है तो दो नंबर। स्कोरिंग सिस्टम में पांच कंपोनेंट याद रह जाएंगे। Quick revision, respiratory rate, cyanosis, retraction, grunting और एयर एंट्री। कंपोनेंट याद रख लेना, जीरो, एक और दो, और रेट को याद रखना, और पांच कंपोनेंट से नंबरिंग कैसे देते हैं ये याद रखना। जितना मिनिमम स्कोर रहेगा उतने बच्चे की कंडीशन अच्छी है, उसमें कोई रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, आरडीएस या रेस्पिरेटरी फेलियर नहीं है।
जितना नंबर दोस्तों मैंने कहा ज्यादा आएगा उतना बच्चे में आरडीएस की रिस्क ज्यादा है, रेस्पिरेटरी फेलियर होने की रिस्क ज्यादा है, बच्चे में खतरे की निशानी ज्यादा है। तो ये दो तरह के स्कोरिंग सिस्टम यहाँ पे काम में लिए जाते हैं। एक काम में लिया जाता है Downe's Score और एक प्रीवियसली हमने पढ़ा है सिलोरमान एंडरसन स्कोर। दोनों में थोड़ा सा सेम चीज है और थोड़ी डिफरेंस है, बस दोनों को याद रखना, एग्जाम में नंबर देके जाएगा। तो आज का ये एक इंपॉर्टेंट और कतई खास जहर टॉपिक हमने डील किया है। फिर मिलेंगे नए सेशन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।